अगली विशेषता, दुश्मनों से सुरक्षित रहने के लिए बड़ी बड़ी दीवारें मोटी मोटी दीवारें छोटी छोटी खिड़कियाँ, भवन निर्माण को लेकर इस प्रकार एक नई भवन निर्माण शैली का उदय होता है, जिसे हम रोमन या गोथिक शैली कह सकते हैं। रोमन और गोथिक शैली के के आधार पर निर्मित भवनों का निर्माण, जिसमें दीवारें ऊँची हों, दीवारों की मोटाई बहुत हो छोटी छोटी खिड़कियाँ हों जिसे वो देख सकें, प्रकाश आ सके थोड़ा, फिर भी सुरक्षित रहे। सुरक्षा बहुत अहम मुद्दा था। और क्यों ऐसा था? क्योंकि उस काल में लड़ाइयाँ बहुत हुई सामंतों के बीच में। क्षेत्र की सीमाओं को लेकर, दूसरे के क्षेत्र को हथियाने को लेकर आदि आदि। ये जो भवन होते थे, ये बड़े सुंदर थे। सजावट भी बहुत अच्छी होती थी और इतनी बढ़िया सजावट और सुंदरता कि आज भी इन्हें एक धरोहर के रूप में ख्याति मिली हुई है। सामंतवाद की नौवीं विशेषता। सामंतवाद में जो राजा था, वो साझेदारी से बंधा था। एक तरीके से समझ थी सामंत और राजा के बीच में। राजा और सामंत अपनी अपनी मनमानी नहीं कर सकते थे, दोनों को ही एक दूसरे के हित का ख्याल रखना होता था। एक दूसरे की जरूरतों को ध्यान में रखना होता था। बारह सौ पंद्रह में सामंती दबाव के फलस्वरूप ही इंग्लैंड के राजा जॉन को मैग्ना कार्टा पर हस्ताक्षर करने के लिए बाध्य होना पड़ा। ये मैग्ना कार्टा इंग्लैंड का एक बहुत प्रसिद्ध घटनाक्रम के तहत का चार्टर है, जिसे सामंत लोगों ने राजा पर दबाव बनवाकर उससे हस्ताक्षर कराया और घटना कब की है? 1215 की। बहुत पुरानी घटना। ये बात को साबित करता है कि सामंती प्रथा कितनी मज़बूत थी। दसवां बिंदु, सामंतवाद के अंतर्गत जो बर्बर जातियाँ थीं, जैसे मैंने हूणों का ज़िक्र किया, ऐसे ही लुटेरे लोग बहुत आ रहे थे, उनसे बचने के लिए लोगों में उत्साह की ज़रूरत थी और इसके लिए वीर रस की कविताओं का बहुत उस समय लेखन हुआ, कहानियों का बहुत विकास हुआ, जिसमें पौराणिक तरीके से कह सकते हैं, ऐसे नए नए चरित्रों को उभारा गया जो अपनी वीरता के लिए जाने जाने लगे। और ऐसा क्यों किया गया? ताकि जिस तरीके से लोगों के आक्रमण हो रहे थे, खासकर बर्बर जातियों के, लुटेरों के, उनको फेस करने के लिए, उनको झेलने के लिए ज़रूरी था कि समाज जो है वह मजबूत खड़ा रहे। और इसलिए उनको प्रेरित करने के लिए, उनको मोटिवेट करने के लिए, उनके उत्साह को, उत्साहवर्धन करने के लिए ऐसी कविताएँ जो वीर रस से ओतप्रोत थी उनका, उनकी रचनाएँ हुई। अंतिम बिंदु जो इस सामंतवाद के विशेष प्रावधानों में हम पढ़ रहे हैं वह है राजा स्वयं करों के द्वारा प्राप्त आय, करों से आय प्राप्त करने में असमर्थ। तो वो क्या करता था? सामंतों द्वारा उसे सैनिक एवं भवन दोनों आसानी से प्राप्त हो जाते थे। अर्थात चूँकि राजा स्वयं कर नहीं इकट्ठा कर पाता था, उसकी उस हद तक निर्भरता सामंतों पर थी। यही निर्भरता उसे कमज़ोर बनाती थी और यही निर्भरता सामंतों को मजबूत बना के रखी। इतना मजबूत कि 1215 में मैग्ना कार्टा पे हस्ताक्षर करने के लिए राजा को बाध्य कर सका ये, कर सके ये सामंत वर्ग के लोग। और इसीलिए इस काल में हम देखते हैं कि केंद्रीय सत्ता कमजोर थी, जिसका जिक्र मैं बार बार करते आ रहा हूँ। इस कमजोरी का फायदा इन सामंतों को मिला था। ये तो हुई सामान्य विशेषताएं। पूरे यूरोप में सामंतवाद को लेकर कुछ कॉमन विशेषताएं। अब हम थोड़ा इंग्लैंड की ओर झांकें। अध्याय के प्रारंभ में मैंने कहा था कि हमारा जो दायरा रहेगा अध्ययन का, वह नौवीं से सोलहवीं शताब्दी, पश्चिमी और उत्तरी यूरोप और उसके अलावा तीन वर्गों का अध्ययन। साथ ही हम मैंने कहा था कि फ्रांस, इंग्लैंड और इटाली ये हमारे अध्ययन क्षेत्र के दायरे में रहेंगे, इसलिए उस नक्शे को बारंबार देखने की जरूरत थी। इंग्लैंड में यदि हम आते हैं तो इंग्लैंड में सामंतवाद की क्या स्थिति थी। ग्यारहवीं सदी में सामंतवाद आता है इंग्लैंड में। इंग्लैंड से पहले उसे कुछ और कहा जाता था, क्योंकि छठी शताब्दी में एंजल व सैक्सनी इंग्लैंड में आकर बस गए, इसीलिए इसे एंजल लैंड कहा जाने लगा।
एंजल और सैक्सनी, ये वहाँ पे आके छठवीं शताब्दी में बसे। ग्यारहवीं शताब्दी में नॉर्मैंडी का ड्यूक विलियम ने एक सेना के साथ इंग्लिश चैनल को पार करके इंग्लैंड के सैक्सन राजा को पराजित किया। तो इंग्लैंड के सैक्सन राजा को पराजित करने वाला ड्यूक विलियम नॉर्मैंडी से जो चला था, उसके वहाँ आने से फ्रांस और इंग्लैंड एक तरीके से जुड़ते हैं। और ये घटना है छठवीं शताब्दी की। उस समय फ्रांस और इंग्लैंड के क्षेत्रीय सीमाओं और व्यापार से उत्पन्न होने वाले विवादों के कारण प्राय युद्ध होते रहते थे। उसी युद्ध की परिणति में ग्यारहवीं सदी में नॉर्मैंडी का duke duke William English Channel पार करता है, सैक्सनी फौज को हराता है और इंग्लैंड को अपने कब्जे में करता है। विलियम प्रथम, विलियम द फ़र्स्ट, उसने भूमि की नाप जोख करवाई, उसका नक्शा तैयार करवाया और उसे अपने साथ आए 180 नॉर्मन उनमें बांट दिया। इस प्रकार नॉर्मन्स वहाँ पे सेटल होते हैं। यही लॉर्ड, यही नॉर्मन्स जिन्हें विलियम द फ़र्स्ट ने वहाँ बसाया, राजा के मुख्य काश्तकार बनते हैं, जिनसे वह सैनिक सहायता लेता रहता था। वे राजा को कुछ नाइट देने के लिए बाध्य थे इसके एवज में। ये लोग नाइट को भूमि भी देने लगे और उनसे भी सेवाएँ करवाने लगे, लेकिन नाइटों को अपने निजी युद्ध में उपयोग में नहीं करते थे, क्योंकि इंग्लैंड में इस पर प्रतिबंध लगा था। एंग्लो सैक्सन किसान विभिन्न स्तरों पर भूस्वामियों के काश्तकार बन गए और इस प्रकार इंग्लैंड में जो सामंतवाद है, इसकी शुरुआत लगभग हम ग्यारहवीं शताब्दी से देखते हैं और छठवीं शताब्दी में सैक्सन्स के पराजय के साथ एक तरीके से हम उसकी जड़ देखते हैं। जब उसके पराजय होने के साथ वहाँ पर नॉर्मन्स लोगों को बसाया जाता है और ये नॉर्मन्स राजा के काश्तकार बनते हैं और ज़मीनें इनके बीच में वितरित कर दी जाती हैं। लॉर्ड के काश्तकार बनने के कारण की स्थिति बड़ी मज़बूत रहती है। इसी दौरान नाइट्स भी आते हैं। यद्यपि नाइट्स का उपयोग निजी युद्धों के लिए नहीं किया जाता था, लेकिन फिर भी इनकी स्थिति बड़ी मज़बूत थी। ये इसमें एंग्लो सैक्सन किसान जो थे, ये भूस्वामियों के काश्तकार बन गए। तो ये एक दूसरी श्रेणी सामने। इस प्रकार इस काल में पांचवी से दसवीं सदी तक हम कुछ बदलाव देखते हैं, शुरू होते हैं। सामंतवादी व्यवस्था चौदहवीं शताब्दी आते आते विघटित होने लगती है, कमज़ोर होने लगती है। लेकिन कुछ ऐसे बदलाव भी अब हम देखने लगते हैं जो आगे, जिसे मैंने पूर्व में कहा था आधुनिकता की आहट देते हैं, वो बदलाव की शुरुआत भी इसी काल में होती है। और इसके कुछ कारण थे। यदि हम पर्यावरण के मुद्दे की बात करें तो पांचवी से दसवीं सदी तक यूरोप के अधिकतर भाग जो थे, घने जंगलों से बने हुए थे। कृषि के लिए उपलब्ध भूमि बड़ी सीमित थी, क्योंकि जंगल बहुत थे। और इसके साथ ही परिस्थितियों से असंतुष्ट कृषक जो था, अत्याचार से बचने के लिए वनों में शरण ले लेता था। उस समय यूरोप में तेज ठंडी पड़ती थी, ठंड बहुत तेज होती थी और परिणाम क्या होता था? सर्दियाँ लंबी अवधि की, गर्मियाँ छोटी। फ़सलों का उपज काल छोटा हो गया एवं कृषि पैदावार कम हो गया। ये जो मौसम में जो बदलाव आया, पर्यावरण से तात्पर्य है बदलावों के, बदलावों से तात्पर्य है विभिन्न क्षेत्र में हुए बदलाव जो बाद में आधुनिकता की ओर ले जाते हैं यूरोप को, उसमें पर्यावरण एक बहुत अहम मुद्दा, क्योंकि पर्यावरण के मायने मौसम में बदलाव। अब क्या हुआ, दिन छोटे होने लगे, सर्दियाँ लंबी हो गई, दिन छोटे हो गए, फ़सलों का उपज काल कम हो गया क्योंकि धूप का काल भी कम हुआ और इस प्रकार कृषि पैदावार कम हो जाती है। और कृषक लोग भी सामंतों से परेशान होने लगे, असंतुष्ट हो गए। दास दा, दास के तरह की ज़िंदगी अब उन्हें रास नहीं आ रही थी तो वे भी जंगलों की ओर भाग गए। ग्यारहवीं सदी में स्थितियाँ कुछ बदलती हैं। ग्यारहवीं सदी आते आते यूरोप में गर्मी शुरू होती है, तापमान बदलता है, तापमान बढ़ता है। ये बढ़ते हुए तापमान का कृषि पे क्या असर पड़ेगा, खासकर उस देश में जो बहुत ठंडा था, उस देश में जहाँ ठंडा काल बहुत लंबा था। बढ़ते तापमान का बहुत अच्छा परिणाम ये हुआ कि गर्मी का काल बढ़ा, तापमान बढ़ा, कृषि विकास बढ़ा। इसका कृषि पर बहुत अच्छा प्रभाव पड़ा। कृषकों को कृषि के लिए लंबा समय मिलने लगा, लंबा धूप काल मिलने लगा।
मिट्टी पर जो पाले का असर होता है, जो आप लोग समझते हैं, जो खेती से जुड़े हुए हैं, कि पाला कितना खतरनाक होता है पूरे के पूरे खेत को बर्बाद करने के लिए तो अब बढ़ते तापमान के कारण, लंबे दिनों के कारण मिट्टी पर पाले का असर कम हो गया। परिणाम, अब खेती करना सरल भी हो गया। मौसम से जुड़े हुए इतिहासकार, पर्यावरण से जुड़े हुए इतिहासकारों का कहना है कि इस बदलाव से यूरोप के कई क्षेत्रों में वनों में हम कमी आते देखते हैं, क्योंकि कृषक जो हैं वो अब ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीन खेती में बदलना चाहते हैं। परिणाम स्वरूप कृषि भूमि का विस्तार होता है। तो मौसम के बदलाव का एक अच्छा परिणाम यह हुआ कि खेती का विस्तार होता है, उपज का उत्पादन बढ़ता है। उपज के उत्पादन के बढ़ने का एक कारण जहाँ बदलता मौसम है, वहीं उपज के बढ़ने का दूसरा कारण है नवीन कृषि प्रौद्योगिकी, न्यू एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी। ग्यारहवीं सदी, ये सब जो परिवर्तन हम देख रहे हैं ग्यारहवीं सदी से शुरू होते हैं। ग्यारहवीं सदी तक कई बदलाव हुए। मूल रूप से लकड़ी से बने हल के स्थान पर अब नोक वाले हल और सांचेदार पटरे का उपयोग होने लगा। ऐसे हल क्योंकि वो नोकदार थे, अब जमीन में ज़्यादा गहराई से जाने लगे, जमीन को ज़्यादा पलट सकते थे। सांचेदार जो थे वो पलटने में बड़े सुविधाजनक थे, मिट्टी को पलटाने में बड़े सुविधाजनक थे। इसका परिणाम क्या होता है? भूमि में, जमीन में जो पौष्टिक तत्व अंदर दबे थे वे अब ऊपर ला आते हैं। अब इसकी संभावना बढ़ गई, अर्थात जमीन की उपजाऊ क्षमता बढ़ी। जमीन वही, उसी जमीन में अब उपजाऊ क्षमता बढ़ाने का भी तरीका आज़ाद हुआ, ईजाद हुआ। पशुओं के द्वारा जोतने के तरीकों में भी सुधार हुआ। गले के स्थान पर कंधे में अब वो जोतने की चीज़ बांटी जाने, बांधी जाने लगी। इससे पशुओं को ज़्यादा शक्ति मिलती थी। घोड़ों में भी लोहे की खुर लगाई जाने लगी ताकि उनके जो खुर हैं वो सुरक्षित रहें। खेती के नए नए तरीके आते गए, नए नए तरीके अपनाए गए। वायु शक्ति, जल शक्ति का प्रयोग अब बढ़ने लगा और यूरोप में अन्न, अंगूरों अन्न को पीसने के लिए और अंगूरों को निचोड़ने के लिए अब कारखाने भी आने लगे। इस सब का अच्छा परिणाम क्या? उत्पादन में वृद्धि। खेतों में नवीनतम व्यवस्थाओं को अपनाया जाने लगा। दो खेतों वाली व्यवस्था से अब तीन खेत की व्यवस्था का बदलाव हम देखते हैं। इस अवस्था में खेती में तीन वर्षों में से दो वर्ष तक अपने खेत का वो उपयोग कर सकता है और एक वर्ष गैप रखा। एक वर्ष कोई खेती नहीं। इसके पीछे मकसद यह होता था कि बिना खेती के मिट्टी को एक्सपोज किया जाए सनलाइट और अन्य चीज़ों के लिए ताकि वे उपजाऊ हो सकें। अभी तक जो हमने बातें की नवीन कृषि प्रौद्योगिकी, ये शीर्षक स्वयं में बताता है कि वो उस काल का जो व्यक्ति है, वह पुरानी दकियानूसी विचारों से निकलकर, अंधविश्वासी विचारों से निकलकर, पुराने विचारों से निकलकर अब कुछ सोचने लगा था, कुछ वैज्ञानिक तर्क करने लगा होगा, कुछ नई नई बातें सोचने लगा होगा। और ये सब का परिणाम इस वैज्ञानिक प्रगति में देखते हैं जिसे हम कह रहे हैं नवीन कृषि प्रौद्योगिकी। पौष्टिक तत्व जो भूमि में अब आए, लंबी गर्मी, बढ़ते तापमान, पाले के हटने से, ज़मीन के पलटने से, सांचेदार आ, आ, जो चीज़ बनी जिससे ज़मीन पलटने में सुविधा हुई, गहराई में जो अब मिट्टी को खोदा जाने लगा, इससे मिट्टी के पौष्टिक तत्वों का ऊपर आना उसने कृषि उपज को बढ़ा दिया। इसके अलावा जानवरों के मामले में भी सुधार हुआ। गले के बदले कंधा, खुरों में लोहा और इसके साथ ही साथ पशुओं की पशुओं का बेहतर रख रखाव खेती के नवीनतम तरीके, वायु शक्ति, जल शक्ति का ज़्यादा प्रयोग, अन्न पीसने और अंगूरों को निचोड़ने के लिए कारखाने। खेतों में नवीनतम व्यवस्थाओं को अपनाया गया तो जैसा मैंने बताया, दो खेतों वाली व्यवस्था से अब तीन खेतों में आ गए। और एक फ़सल शरद ऋतु में व उसके डेढ़ वर्ष बाद दूसरी बसंत में। इसका परिणाम यह हुआ कि कृषक अपनी जोतों को तीन खेतों में बांट सकता था।
एक खेत में गेहूँ राई, दूसरे में बसंत ऋतु में मटर जो मनुष्यों के लिए है, सेम, मसूर, घोड़ों के लिए जौ, बाजरा, और तीसरा खेत जो है उसे वो खाली रख देता था, परती जिसे हम कहते हैं अपने यहाँ की भाषा में, उसे वो खाली रख देता था ताकि उसको धूप मिले, वो पौष्टिक तत्व मिले जो जमीन के लिए, ज़मीन के गुणवत्ता को बढ़ाने में सहायक हों। हर वर्ष में तीनों खेत का उपयोग बदल बदल के किया जाता था। तो ये तीन टुकड़े यदि बनते हैं, तीन टुकड़ों को रोटेशन में बदला जाता था। एक में जानवरों के लिए, दूसरे में गेहूँ राई, तीसरे में मनुष्यों के उपयोग के लिए मटर से मसूर आदि, और एक खाली। इन सब सुधारों का परिणाम क्या होता है कि भूमि की सभी इकाई में होने वाला जो उत्पादन है उसमें तेजी आती है। चाहे वो जो तीन तरीके के खेत का जो वर्गीकरण हुआ उससे भी उत्पादन बढ़ा, भोजन की उपलब्धता दुगनी हुई। सेब, मटर जैसे पौधों का अब अधिक से अधिक उपयोग एक औसत यूरोप में आहार के रूप में बहुत ज़्यादा होने लगा, क्योंकि वो प्रोटीन से भरा हुआ था। पशुओं के लिए भी अच्छे चारे के स्रोत बन गए। परिणाम हुआ कि कृषकों को बेहतर अवसर मिलने लगा। और इस प्रकार हम दूसरे शब्द में कहें तो अब कृषकों के लिए हम बेहतर अवसर देखते हैं। इस नवीन कृषि प्रौद्योगिकी के परिणाम स्वरूप, बदलते हुए पर्यावरण के परिणाम स्वरूप किसानों के लिए अब बेहतर दिनों की संभावनाएँ बढ़ गईं। किसान कम भूमि पर ज़्यादा उत्पादन कर सका। मैंने पहले ही बताया कि वो वन की तरफ भाग गए थे, सामंतों से परेशान होकर, दासता से परेशान होकर। बदलते मौसम के परिप्रेक्ष्य में अब उनके लिए संभव हो गया कि वन को काट सकें, कृषि के लायक उपजाऊ जमीन बना सकें। तो कम ही जमीन में सही पर उत्पादन बढ़ गया। तेरहवीं सदी आते आते एक कृषक के खेत का औसत आकार जो पहले लगभग 100 एकड़ होता था, अब घट के 20-30 एकड़ रह गया। कारण क्या? छोटे खेत में ज़्यादा सफलता संभवित हो गई। अब वो पहुंच सकता था अपने खेत में चारों तरफ, छोटे जोतों पर अधिक कुशलता से खेती कर सकता था। उसके कम श्रम की उसमें ज़रूरत थी। कृषकों को दूसरे काम करने के लिए अब समय मिल गया, उत्पादन बढ़ गया, जमीन कम तो चलना फिरना कम, श्रम कम, लेबर मेहनत कम।
आदि आदि। बहुत सारे परिवर्तन इसके साथ आए। इस काल के अंतिम 200-300 वर्षों ने ऐसे बहुत सारे बदलाव कृषि क्षेत्र में देखे, तकनीकी क्षेत्र में देखे। थोड़ी वैज्ञानिक सोच का उपयोग एप्लीकेशन में किया। ऐसे एप्लीकेशन जो उत्पादन को बढ़ाएँ। प्रौद्योगिकी बदलाव में धन तो लगता था। इन किसानों के पास तो पवन चक्की चलाने के लिए, बनाने के लिए भी धन नहीं था। ऐसी स्थिति में क्या होगा? क्योंकि प्रौद्योगिकी यानी तकनीकी विकास के लिए खर्च काफ़ी माँगता था, शुरू का खर्च। और जिन किसानों के पास पवन चक्की के लिए पैसा नहीं था, अब उनके पास प्रौद्योगिकी के नाम से पैसा कहाँ से आएगा? तो ये लोग क्या हुए? ये लोग लॉर्ड की ओर देखते हैं, लॉर्ड की ओर मुखातिब होते हैं, उनसे मदद मांगते हैं। उसके साथ ही थोड़ा थोड़ा विस्तार भी करते हैं अपनी ज़मीन का। त्रिचक्रीय व्यवस्था अपनाते हैं, जैसा मैंने बताया। और साथ ही गाँव में अब भट्ठी, लोहार की दुकानें स्थापित होती हैं, ताकि लॉर्ड से पर निर्भरता कम हो, ताकि कम से कम कीमत में उन्हें प्रौद्योगिकी के फ़ायदे मिले। ये जो लोहार गाँव में आए, भट्टियाँ जो बनी, उससे लोहे की नोक वाले हल बने, घोड़ों की नाल बनी और साथ ही साथ मरम्मत के काम होने लगे और उसका खर्च कम निकला। तो पूरी व्यवस्था कुछ इस तरह से होने लगी कि कृषि के उत्पादन में काफ़ी विकास देखा गया और कृषि का कार्य जो पूर्व में इतना दूभर माना जा रहा था, इतना दूभर था, अब वह काफ़ी कुछ सरल नज़र आने लगा, कम मेहनत वाला नज़र आने लगा, कम श्रम की ज़रूरत पड़ी। तो मौसम में परिवर्तन जो चौदहवीं सदी में आया, संकट बना, उसके कुछ पाँच बिंदु हम इस तरह देख सकते हैं। पहला, उत्तरी यूरोप में ग्रीष्म ऋतु का स्थान शीत ऋतु लेती है। दूसरा, परिणाम स्वरूप फ़सल उगने वाले मौसम छोटे हो जाते हैं। तीसरा, ऊँची भूमि पर भी फ़सल उगाना कठिन हो जाता है। चौथा, प्राकृतिक आपदाओं के परिणाम स्वरूप बहुत सारे फार्म, कृषि फार्म नष्ट हो जाते हैं। और पांचवा, इस सब का प्रभाव कि सरकार को कर से मिलने वाली आय में गिरावट होती है।